तुछ विल्कम पर से स्टूडियो मेंबर्स आज संडे का दिन है यह चार्ट हम देख रहे थे तो कुछ एक फॉर्मिशन सोती हैं प्राइज एक्षिंस होते हैं और यह कोई एक चोटा से कैज्वल सा वीडियो है जस्ट हम यह चार्ट देख रहे थे और फॉर्मिशन मेरे सामने दिखाई पड़ी हमको जिसके विसे हम इसको रिकार्ट करने लग गए और एक टॉपिक बहुत अच्छा था जो की शेयर करना बहुत जुरूरी आप रहों के साथ वन बाइवन दो टॉपिक आज की आज की इसके नीचे जागए उपर जाएगा तो हम निकल जाएंगे जस्ट लाइक डट की इसी तरह से होता है एक बार या दो बार आपने इस टॉप लोस लगा लिया अब मान लिजे कि यह कोई फॉर्मिशन है आपने यहां पर बाई करने का लगाया था इसके उपर जैसे हमारी स इसके उपर प्रैस निकलेगा, हम यह से बाई कर लेँगे आपने यहां पर स्टॉप ले लिए और ने के बार डाउन सट की तरह पने स्टॉप लोस लगा दिया अब स्टॉप लोस आप बहां लोगे तो जो शूंक्त आप को नजर आएंगे कि यहां पर स्टॉप लोग सक् यह एक support है, support के उपर price गया है, down side की तरफ आप यहां पर पिने stop loss लगाने के कोशिश करोगे, बठोगा क्या कि आपको stop loss हीट हो जाएगा, और stop loss हीट होने के बाद price upside की तरफ चला जाएगा, तो आपने यहां पर entry भी ले लिए, down side की तरफ देखिए, stop loss लगाया और price उपर चला गया, मतलब stop loss लेने के बाद stock upside की तरफ चला गया, तो इससे मन में धार्णा क्या बनती है, कि मैंने stop loss लगाया, इस वेसे stop loss चला गया, काफी सारी हैं, पहले जब हम पढ़ाई कर रहे थे तो एक batchmate थे हमारे, वो कहते थे कि stop loss हम लगाते न, तो जो बड़े trader होते होते हमारे stop loss कहा लगाया है, तो आते मेरा stop loss रिट करते हैं और उपर चले जाते हैं, मेरा stop loss से उनको profit हो profit लेकर वो ऊपर चले आते हैं, बागी ऐसा होता कुछ नहीं है, और दूसरा mindset होता है, कि हमने stop loss लगाया, अभी अगर stop loss हमने ना लगाया होता है, तो यहाँ पर नहीं जाता है, और इस वक्त हम profit में होते हैं, क्योंकि market यहाँ उपर चले गई हैं, तो इस वज़ए से profit में होते हैं, तो यही कुछ दो थी वीजन से हैं, जिसकी वज़ए से लोग stop loss नहीं लगाते हैं, क्योंकि stop loss लगाने दिसको लेकर एक negativity भी आती हैं, कि stop loss मतलब stop loss शब्द ही ऐसा है, stop loss, loss जुड़ा हुआ है, तो आप stop loss नहीं लगाए, कि अगर हम stop loss लगाएंगे तो पैसे जाने की डर है, उस पैसे जाने की डर को पैसे जाने की डर से हम बचना चाहते हैं, जैसे हैं इस stop loss लगाने की जरूरत के थोड़ा से निकल जाएंगे, यह मार्केट है, अच्छे अच्छे लोगों का जो attitude होता है, वो ब्रेक कर देती है, अच्छे अच्छे लोगों का, इस तरह से यह मन में है stop loss वाली बात, इसको बिलकुल दियान से निकालना होगा, आपको पता होना चाहिए, तो अकसर वीडियो में हम ऐसे भी आप लोगों को बताते रहते हैं, यह आपको पता होना चाहिए, कि आपको stop loss लगा कहां पर है, है न, entry आपको कहां पर लेनी, आपके entry stop loss की बीच की जो दूरी है, यही आपका success ratio बढ़ाती है, अगर इतने बीच की दूरी में आ बखा हुआ है, तो entry or stop loss यहां पर क्या है, कि आपका risk manage होता है, माल लिजे यह red वारी line आपको delete कर देते हैं, या चलिए green वारी line को delete करते हैं, तो अब यह माल लिजे red वारी line आपकी entry or downside की line आपका stop loss है, इनके जो बीच की दूरी है न, यही तो आपका risk है, इसे ही तो manage करन होगा है, इसी को बोलते है risk management, और आपने इसी को manage नहीं किया, आप profit लेने के लिए भाग है, कितना बड़ा loss हो सकता है, आप खुछ जानतों, सभी लोग समझदार है, experience order है, अब हम लोग इतनी बड़ी market में बच्चों वाली हरकत करेंगे, यह बताने का reason क्या है, कि कुछ कुछ एक अपने members हैं, जो कि बिना stop losses के कुछ एक नहीं काफी सारे हैं, बिना stop losses के काम करते हैं, बिना stop loss के काम करने का मतलब अच्छे खासे running profitable business को loss के तरफ धकेल देना, ऐसा नहीं करना होगा है, हम लोगों को stop loss लगा कर के ही आगे का काम करना है, आप stop loss लगाए, वहां तक प्राइज आगा, stop loss हिट, कोई बात नहीं, हम trade से बाहर, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है, कि प्राइजे के अंदर, जब stop loss लगाया जाते हैं, किसी भी स्कृट में stop loss लगाया है, और market जब stop loss हिट करती है, बहुत बड़ी candle बनती है, बहुत अच्छी candle बनती है, लाइक आपने यहां पर buy कर लिया, अब buy करने के बाद आपने stop loss कहां लगाया, हो सकता है कि यह जो green candle है, इसके उपर आपने stop loss लगाया, यहां पर stop loss लगाया, अब देखी हुआ क्या, आपने सोच है कि मेरा stop loss यहां पर है, जैसे ही price थोड़ा सा उपर जाएगा, हम यहां से बाहर निकल जाएगे, मतलब जैसे price थोड़ा सा नीचे जाएगा, अगर हमको थोड़ा loss दिखाई पड़ेगा, तो हम नीचे निकल जाएगे, और अगर उपर जाएगा, तो थोड़ा बाद profit ले करके हम निकल जाएगे, थोड़ा बहुत, मालूम ने है कि एतना थोड़ा बहुत तो profit होता थो थोड़ा से e-book कर लेते हैं, लेकिन loss, नहीं नहीं, stock भी उपर आएगा, उपर आएगा, आख बंद करके देख रहा है, वह stock उपर आएगा, लेकिन होता क्या है, जैसे या आपको stock लोग सुट होता है, इतनी इतनी बड़ी candles बनती है, आपको market निकलने का मौक लिए, अब अगर 5000 बनाए तो उतना बड़ा दिस्क भी तो आपने लिया होगा, अब एक candle बनेगे और आपके पूरे हफते की जितना भी profit होगा, सार अगासारत सिर्फ ये candle लेकल के गायब हो जाएगी, आपको पता नहीं पड़ेगा, यहां पर तो चली ठीक है, फिर भी price हो, stop losses लगाईए, कितना loss आप bear कर सकते हो, इसको मन में बैठा लेना होगा, अगर आप gambling कर रहे हो market के अंदर तो आप ये वीडियो नहीं देख सकते हैं, और नहीं ये stop loss और target identification, risk management, money management आपके लिए नहीं होता, अगर आप gambling कर रहे हो तो, क्योंकि आप बहुत बड़े trader होते आप बिजनेस, businessman, not a gambler, अगर आप अपने आपको बिजनेसमें समझ रहे हो, market के अंदर एक businessman के prospectus से काम कर रहे हो, तो तो आपको stop losses और target लगाने ही लगाने हैं, इसका ध्यान रखिएगा और बिना stop loss की काम मत कीचाएगा, एक बाफिर से चलिए हम लोग करते हैं, अब मान से ले करके यहां तक की आपकी दूरी मान लेते हैं कि 50 पैसे की है, है न, 50 पैसे की आपकी दूरी है, अब आपका रिस्क कितना है, 100 रुपय का, क्या आप 100 रुपय का रिस्क भीयर करने के लिए तयार हो, market के अंदर, और 50 पैसे का आपको stop loss आ रहा है, तो आपकी quantities कितनी आ चाहिए है, 400 रुपय का, आप 100 रुपय करने के लिए तयार हो, क्योंकि 100 रुपय आपके पास से जागा, तो आपको कुछ फरक नहीं पढ़ेगा, इसी से तो हमारे रिस्क तयार होता है, अब मेरी risk capacity है, 100 रुपय के, और हम रिस्क ले रहे हैं, 1000 रुपय का, अब डर लगे कीजिए, ऐसे कुछ बहुत अच्छे शब्द नहीं आ रहे हैं मेरी दिमाग में इस वक्त, लेकिन risk management ही सभी परेशानियों का solution आपको देता है, इसको ले करके चलना होगा, अब 200 रुपय का रिस्क लेना है, अब 200 रुपय का रिस्क लेना है, अब 200 रुपय का रिस्क लेन तो जब इस आप काम करोगा आप यकिन मानो, market क्लोज होने तक वेट करोगे, जहां तक ही बहुत बार तो हम वेट करते हैं कि हमको ब्रोकरी भार ने का लेगा, रिस्क मैनेजमेंट, सब कुछ डिपेंड करता है, रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट के ओपर, बहुत इंपर्टन चीज होती है, इसको ध्यान में रखना ही होगा, ठीक है न, यह तो मनी मैनेजमेंट और जो इस्टॉप लॉस के लिए ज़रूरी पॉइंट था, य इसको रखिए न, स्टॉप लॉस लगाकर के ही काम कीजिए अपना, इसको फॉलो करिए, अगर आपको एक बड़े प्रॉस्पेक्टस में एक लंबे समय में अगर आप अपने इसके अंदर सक्सिस देख रहो मार्केट के अंदर तो तो आप इसको फॉलो करोगे और करना ही ही चाहिए, सभी को करना चाहिए, और अब हम लोग देखते हैं चलिए, एक पॉइंट है देखिए अपर इस रेड़ वाई लैंड को हमने डिलीट नहीं किया था, क्योंकि उस रीजन से हैं और यह सपोर्ट लाइन हमारी, हायर टाम फ्रेम्स की यह सपोर्ट लाइन है, यह यहां पर आ जाते हैं हम लोग टाम फ्रेम्स पर, देखें, मार्केट एक ट्रेंड में अप से डाउंसाइड की तरफ गिर रहे था यह ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉप कर रखते हैं, बहुत बार ऐसा होता है, मार्केट इतनी बुरी तरह से ट्रैप करती है, कि प्राइज अ अप साइड की तरफ चला गया और वापस प्राइज अपनी रेंज के अंदर आ गया है, इसको कहते हैं, फेल्ड ब्रेक आउट, है न, इसको फेल्ड ब्रेक आउट कहते हैं, अच्छा इसे बचा कैसे जा सकता है, देखें, यह जस्ट एक कैजूल वीडियो, हमने इसके लि पान लीजे कि यह कोई trend line है, है यह एक trend line है, trend line में prices इस तरह से गिर रहा है, हम लोग वेट कर रहे हैं, कि price अपनी इस वाली range को break कर दिया, हमने बाइज कर दिया, मेरे according इसको उपर जाना चाहिए था, बट market ने क्या किया है, अब साइड में breakout करने के बाद वापस अंदर गया, और गिरने लगा, फिर यह जो इसका trend है, इसको down side की दर ब्रेक कर दिया, या फिर यही कहीं इसने support ले लिया, तो कुल मिलाकर जो यहां पर आपने buying की थी, वो loss में गई, और अगर आप एक समझदा trader हो, तो आपने इस losses को cut कर दिया होगा, cut दिया होगा, अब देखी की होगा क्या, हम लोग अपने इस fail breakout से बच कैसे सकते हैं, इस इसको समझना चलूरी हो जाता है, अब जैसे यह अपना resistance line है, इसके ऊपर जब price निकलेगा, अब यह formation की breakout upside के तरफ हुआ, आप यहां पर एक काम क्या कर दिया है, जब आपको इन breakout से बचना हो, तो आप यहां यहां पर एक काम कर सकते हो, कोई भी bearish formation पकड़ो, कोई भी bearish formation, bearish या फिर bullish, bearish नहीं, bullish formation, क्योंकि आपको buy करना ना, तो यहां पर आप कोशिश करोगी, bullish formation पकड़ो, अब क्योंकि यह resistance line थी, और price आपको इसके upside के तरफ निकला था, अब अगर price को upside के तरफ जाना ना अब बुलिश formation आप डालोगों, तो बहुत सारी, हम जिस formation का यूज करते हैं, वह formation के ऊपर जाते हैं, तो थोड़ी से की लेख इसके इसके इंदर हाई हो जाती है, लेकिन आप इसके इंदर कोई भी formation यूज कर सकते हैं, अब like, कि price ने upside के तरफ यहां से breakout दिया, तो एक bullish formation पकड़िए, और उस bullish formation के, बुलिश formation है, अब इस bullish formation के breakout का वेट कीजिए, अगर price अपनी इस range को breakout कर देती है, अगर यहां पर अपनी इस bullish range को, bullish formation को breakout कर देती है, तो chances वहरी high हो जाते हैं, बहुत हाई हो जाते हैं, यह पैसे के जो breakout हैं, यह successful breakout है देखें यहां से देखें इसको यहां से price upside की तरफ गया है अब किसी भी तरह की फोर्मेशन की breakout आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेंगे यह है न देखें breakout देखने को नहीं मिलेंगे और price सीधे downside की तरफ आ गया एक candle उपर गया सीधे downside की तरफ price और अपने support को break कर दिया और यह वाले support इसको break किया है अब यह price में भी हो सकता है कि यहां से downside की तरफ ही निकल जा कुछ समय तक हमको downside की momentum शो कर सकता है तीसरा तीसरा point जब हम लोग जिसको use करते हुए stop loss से बच सकते है वो होता है volume volume confirmations volume confirmations का मतलब यह हुआ कि मान लीजे यहां पर breakout शो अगर हो जाता है तो यह और जाता है तो यह तो कि bullish formation का breakout आप देख लो यह तो गॉलूम्स के breakout आप देख लो पेल ब्रेकाउट से बच जा हो गया holy grail नहीं system है मतलब आप यहां पर इस तरह से आप समझ सकते हो कि अगर हमने यह बोल दिया है यह दो फॉर्मिशन्स अगर हमने आपको बता ही यह दो पॉइंट्स जो है कि bullish formation का breakout इसके उपर अगर हो जाता है तो ठीक है price उपर निकल जाएगा या फिर volumes के breakout हो जाएंगे तो price उपर निकल जाएगा तो ऐसा कुछ fixed नहीं है कि अगर यह नहीं होंगे प्राइज उपर नहीं जाएगा बलब bullish formation के breakout अगर नहीं हो रहा है तो ज़रूरी नहीं कि फिर price उपर जाएगा ही नहीं जा सकता है लेकिन अगर हम trade कर अपना risk ले रहा है तो कुछ ना कुछ confirmation के लिए तो हम रुकेंगे ना अगर यह नहीं बन रही है तो भी प्राइज उपर जा सकता है जापि इसके उलट और भी चीज हो सकती है कि bullish formation के breakout भी market कर रही है है ना bullish formation के breakout market कर रही है और breakout करने के बाद नीचे आ सकती है ऐसा भी होता है लेकिन इस condition में क्या है कि हम अपना stop loss रखते हैं एक बड़े loss से वो stop loss हमको बचा लेगी stop loss मतलब मेरे losses को stop कर देगी इसको एक negative words या negative sentence में नहां लेकर कि इसको हमें positive way में लेना होगा stop loss मेरे losses को stop कर दे या फिर मेरे बड़े-बड़े losses को बड़े होने वाले losses को stop कर दे तो यह मेरे stop loss मन गया यानि कि यहां बड़ा loss नहीं करेंगे अगर हमें stop loss लगा दिया है यहां पर जो loss होगे यह मेरे क्या बोलते हैं management के recording होगा तयार है अपने losses के लिए अब यहां पर क्या confidence ज्यादा confidence के साथ आप अपने analysis कर पाओगे ज्यादा confidence से आप analysis करोगे और अपना best देन की कोशिश करोगे अब मान लेज़े कि बन गए आप और उसके breakout upside की तरफ होगे market downside की तरफ आजाती है क्या reason से हो सकता है कि यहां पर कोई resistance हो higher time frame पर जहुरूरी नहीं कोई resistance हो हमने वहां पर गौर नहीं किया वह तो जब market चल जाती तब पता चलता है कि अच्छा यहां पर weekly volumes के यह फिर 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 प्रैस एक्षिंस के हमारे रखे हुए हैं तो कुल मिलाकर moral of the story कि अगर आपको बाई करना है इन breakouts के बाद में तो किसी bullish formations के breakout का वेट कीजिए या तो फिर volumes के breakout का वेट कीजिए और इसके just downside कि अगर आपको short करना है तो breakout हो रहा है ना price मान लिए कि यहां से लेकर के हमने अपनी अगर हम को short करना है prices को अगर हम चाहते शॉट करना तो price यहां से downside के तरफ नकलिए और हम किसी bearish formation के breakout का वेट करें होता है तो हम short कर देंगे bearish formation के breakout का मतलब क्या होता है कि price जो downside के तरह बेलराइस के अंदर भी strength और भी भाकी है यह और भी अच्छे से गिर सकता है और देखें के prices में breakout हो गए है ब्रेक आउट होने के बाद price upside के तरह है और वापस price अगर मेरी range के अंदर आ जाता है इसको range trading अच्छा range trading के अलग चैप्टर है उसके लिए और वीडियो बनाकर करें अपनों को साथ या उसको शेयर करें तब तक ऐसे इसको समझ लेते हैं कि price में देखे upside के तरह breakout वापस से मेरी range के अंदर price आ गया है यह और अच्छा sign होता है downside के तरह price गिर सकता है या फिर downside के ब्रेक आउट देने के बाद price वापस से मेरी range के अंदर आ जाने के बाद को बुलिश या वीरिश फर्मिशन के ब्रेक आउट करने इस लिए इसी भी फेल ब्रेक आउट आपको बचना तो वहां पर इन फर्मिशन का यूज की जिए सिर्फ ब्रेक आउट हो गया और बाई कर लिया नहीं एक बड़ी सी बहुत से लोग होते हैं कि इस बड़ी सी गंड वहां पर आपको बड़ा दिखाई पड़ेगा आप क्या करो कि निकल जाओगा वहां से जैसे आप प्रेक अपसाइट की तरफ गूंग जाता है इसी लिए हमें अपने अनलसिस को ध्यान में रखते हुए बार बार हम बात बोलते हैं कि यह बहुत इंपॉर्टेंट होते है अच्छी से अच्छी टेक्निकल अनलसिस भी बेकार हुजाती बिना रिस्क एंड मैनेज्मेंट के इन दो तीन चीज़ों का अगर ध्यान रखते हो तो अच्छी फिल्ट बिकाउट से भज़ा हुए तो ज़रूरी नहीं है कि हम अगर आपको कुछ चीज हम बता रहे हैं त अगर आपको पसंद आया हो पुछ इंफोर्मिशन अगर आपको इसी मिली तो वीडियो को लाइक कर दीज़ेगा और अब लोग में नेक्स्ट टेडिंग सेशन में देखते हैं अगर उच्छा टेड मिलता है तो उसको एक्से करेंगों आप लोगों के साथ उसको शेयर करे तंक यू झार बदट गब अवीड़ रीन